बेसिक बेसिक नॉलेज ले लिया है। अब ध्यान देना, जो हमारा जीएसटी है, फिर से दोबारा से बड़ी सिंपल सी बात है, कौन कौन सा पार्ट होगा जीएसटी का? जीएसटी की बात करें तो कितने प्रकार का जीएसटी था? काफी सारे थे, ठीक है। एक था हमारा सीजीएसटी, चार ही थे बेसिकली। एक था हमारा, एक है हमारा और एक है हमारा, ये अलग अलग है। अब एक चीज को समझना, मेन दिक्कत आती है बच्चों को यहाँ पे सेटअप करने में। ये पैसा जाएगा सर किसके पास? मोदी के पास, मिस्टर मोदी। ये पैसा जाएगा समझो केजरीवाल के पास, ठीक है ना। ये पैसा मान लेते हैं जम्मू एंड कश्मीर, इसको एक पल को अलग कर देते हैं, हम हटा देते हैं, इसको स्टेट ही मान लेंगे। और ये पैसा भी जाता है किसके पास? मोदी के पास। तो होता क्या है नॉर्मली, जैसे कि मान लो मैं दिल्ली में हूं, मैं दिल्ली के अंदर हूं और मैंने कोई सामान खरीदा, सर सामान खरीदा मैंने यूपी से, तो जब मैंने सामान खरीदा होगा तो मैंने बट ऑब्वियस से टैक्स पेमेंट किया होगा, तो मैंने टैक्स पेमेंट दिल्ली से करा होगा, क्या आईजीएसटी पेमेंट किया होगा, है ना। जब मैंने आईजीएसटी पेमेंट किया होगा तो किसको किया होगा, मान लेते हैं सौ रुपए का आईजीएसटी दिया, तो किसको दिया होगा? मोदी, ठीक है ना। अब मैंने एक और सामान खरीदा, सपोज करो दिल्ली से ही खरीदा, तो अब मैंने दो चीजें दिया होगा, सीजीएसटी एसजीएसटी, तो ये चला गया होगा सेंटर को यानी मोदी को, और ये चला गया होगा केजरीवाल को। अब ये पैसे तो मैं एडवांस में दे चुका हूं, तो मेरे लिए यहाँ पे मान लेते हैं कि सर ये जो सौ रुपए का पेमेंट किया है आईजीएसटी, और ये मान लेते हैं तीस रुपए और ये तीस रुपए, तो यहाँ पे आईजीएसटी जो है, आईजीएसटी सौ रुपए मेरे लिए मैंने एक्स्ट्रा पेमेंट कर रखा है, तो क्या बोले, एसेट्स या लाइबिलिटी? एसेट्स। सीजीएसटी भी मेरे लिए क्या होगा सर, जो तीस रुपए का पेमेंट किया है क्या होगा? एसेट्स। इसके बाद एसजीएसटी भी क्या होगा, जो कि तीस का पेमेंट है, क्या है हमारा? एसेट्स है। अब बात आई हमें कस्टमर को बेचने का। मैं कहाँ बैठा हूँ सर? मैं दिल्ली में बैठा हूँ, और दिल्ली में अगर मैं बैठा हूँ तो मैंने दिल्ली में ही सोल्ड आउट कर दिया सारा का सारा एसेट्स। जो सारा एसेट्स मैंने बेचा दिल्ली के अंदर ही, क्योंकि मैं दिल्ली का ही निवासी हूँ और मैं दिल्ली में ही सामान बेच रहा हूँ, तो सारा एसेट्स जो मैंने बेचा वो टोटल उस पर मेरा जो टैक्स कलेक्शन हुआ ना, वो टैक्स कलेक्शन हुआ सपोज करो मेरा कि एक सौ पचास रुपए का, ठीक है ना। हमारा टैक्स कलेक्शन कितने का हुआ सर? 150। तो 150 किस किस में बटा होगा, ये देना किस किस को है मुझे, क्योंकि मैं दिल्ली का निवासी हूँ और मैं दिल्ली में ही पेमेंट कर रहा हूँ। टोटल टैक्स कितना आया? 150। तो मैं दिल्ली का ही निवासी हूँ, टोटल 150 रुपए, तो दिल्ली में ही हो रहा है, विद इन स्टेट, तो दो प्रकार के टैक्स लग जाएंगे। एक मोदी के पास चले जाएगा, that is CGST. Modi के पास कितना देना है मुझे, मोदी को कितना देना है मुझे 150 यानी 75, और केजरीवाल को कितना देना है एसजीएसटी, केजरीवाल को देना है 75। यानी अब देखा जाए तो मैं पहले कुछ एडवांस भी सरकार को पेमेंट कर चुका हूं और कुछ मुझे पेमेंट भी करना है। तो अब यहाँ पे मुझे सरकार को अगर देखा जाए ना तो सेंटर से मुझे मिलने चाहिए कितने, 30 रुपए। मुझे मिलना चाहिए सेंटर से कितना, 30 रुपए, और मुझे सेंटर को पेमेंट कितना करना है, 75 रुपीज। तो इसका मतलब अब यहाँ पे ऐसा नहीं होगा कि सबको मिक्स कर देंगे। अब सेटअप देखो कैसे होगा यहाँ पे, यानी मैं कहूंगा मोदी सर आपको मैंने कितने पैसे दे रखे हैं वो काउंट करूंगा। तो मोदी को देने की बात आई तो क्या क्या है हमारे पास सर, मोदी को देने की बात आई तो पहले वाला भी मोदी को गया था हमारा 100 रुपए, और दूसरे वाला भी मोदी को ही गया है 30 रुपए। तो यानी मोदी को मैं कितना दे चुका हूं, 130 रुपए। गवर्नमेंट के पास, सेंट्रल गवर्नमेंट के पास कितना जा चुका है, 130, और मुझे सेंट्रल गवर्नमेंट को कितना पेमेंट करना है टोटल 75। तो मैं सेंट्रल गवर्नमेंट को बोलूंगा भैया मैंने तुम्हें तो 130 पहले से पेड कर रखा था और 75 रुपए मुझे पेड करने थे, इसका मतलब मैं तो आपसे उल्टा और लूंगा कितने रुपए, 65 रुपए और आपसे लूंगा। 65 रुपए मुझे क्या करना है, आपसे लेना है। 65 ही आएगा, 55 आएगा, 55 आएगा, ठीक है। तो मुझे गवर्नमेंट से बोलूंगा भैया अगर हिसाब किताब आप सही से देखें तो मुझे 55 रुपए आपसे और लेने हैं। गवर्नमेंट ने बोला ठीक है भाई 55 रुपए, मोदी ने बोला मैं दे दूंगा। लेकिन जब हम केजरीवाल के पास गए तो केजरीवाल से हम पास गए तो केजरीवाल को मैंने बोला भैया मैंने पैसे आपको एडवांस में 30 रुपए दे रखे हैं। उसने बोला हाँ भाई 30 दे रखे हैं और 75 मुझे देने हैं, तो इसका मतलब ये कितना बचा, 45 रुपए। तो केजरीवाल बोलता है भैया 45 रुपए लाओ। आप बोलोगे मोदी को दे रखे हैं आप मैंने कितने, 75 रुपए। तो केजरीवाल बोलेगा मुझे उससे मतलब नहीं है, मुझे तो अपना राज्य चलाना है ना, तो मुझे 75 रुपए लाओ। तो इस सिचुएशन में आपको क्या करना पड़ेगा सर, सॉरी पैंतालीस रुपए लाओ। तो इस सिचुएशन में आपको क्या करना पड़ेगा, गवर्नमेंट को 45 रुपए देने पड़ेंगे। तो इस स्ट्रेटेजी में सर हमें क्या करना चाहिए, समझ रहे हो क्या कॉम्प्लिकेशन आ सकता है बेचने और खरीदने पे। कई बार हो सकता है कि भाई सेंटर वाले में तो बहुत ईजी होता है और स्टेट वाले में दिक्कत हो जाता है कि भैया करना क्या है। तो इसका एक सिंपल सा रूल बनाया गया है और वो रूल क्या है उसको समझेंगे, फिर बहुत सारे एग्जाम्पल मैं लूंगा, आज इसी पे पूरी चर्चा चलेगी, आपको पूरा समझ में आना चाहिए। ये बोला गया भैया एक है आईजीएसटी, यानी सर एक तरीके से देखा जाए तो लिमिटेड है। अगर मोदी की बात करें तो वो मोदी वाले टैक्स से ही सेटअप हो सकता है, है ना, और केजरीवाल वाले का केजरी, केजरीवाल वाले से सेटअप हो सकता है। तो इसको समझाने के लिए मान लेते हैं एसजीएसटी, आईजीएसटी। आईजीएसटी बहुत फ्री है। आईजीएसटी को किससे सेटअप करना है, तो गवर्नमेंट ने कहा भैया आईजीएसटी से एक काम करेंगे कि आईजीएसटी को माइनस प्लस करने के लिए इस्तेमाल सीजीएसटी में किया जा सकता है, और सर एसजीएसटी में किया जा सकता है और आईजीएसटी में भी किया जा सकता है। यानी सर ये एक ऐसा है ना, जैसे कि आपने ब्लड ग्रुप सुना होगा, O blood group. O blood group क्या होता है? जिसका ओ ब्लड ग्रुप, वो किसी का भी ब्लड ले सकता है, ऐसा ही होता है ना, या दे सकता है? दे सकता है किसी का, हाँ मतलब जिस मर्जी को दो चलेगा, ठीक है। तो सेम ऐसा आईजीएसटी है, किसी को भी टैक्स देना हो आपस में माइनस प्लस क्या कर सकते हैं हम, सिंपली कर सकते हैं। अभी मैं एग्जांपल भी लूँगा, लेकिन अब बात करते हैं सर सीजीएसटी। अब बात करते हैं सीजीएसटी, तो सीजीएसटी माइनस प्लस करने के लिए कहां कहां जा सकता है सर? सीजीएसटी को सीजीएसटी चाहिए, और किससे हो सकता है? मैंने कहा ना आईजीएसटी सीजीएसटी से जाएगा तो सीजीएसटी आईजीएसटी से भी आ जाएगा माइनस प्लस करने के लिए। अब एसजीएसटी किससे जाएगा? सीजीएसटी के दो ही पार्ट बनेंगे हमारे। अब आ जाते हैं एसजीएसटी, तो सर एसजीएसटी भी दो जगह मूव हो सकता है, एक कहां हो सकता है, एक तो आईजीएसटी से तो जा ही सकता है, और एक कहां जा सकता है सर? एसजीएसटी से। एक जा सकता है हमारा एसजीएसटी से। यानी अगर हम बात करते हैं सर किसकी बात करें, आईजीएसटी की, तो आईजीएसटी कहीं से भी माइनस प्लस हो सकता है। एग्जाम्पल देखिएगा, मेरे पास इनपुट, मैं पिछले वाला एग्जाम्पल ले लूं, पिछले वाले का एग्जैक्ट आंसर पता चल जाएगा। आईजीएसटी हमारे पास था इनपुट वाला, कितने रुपए था सर? सौ रुपए। और सीजीएसटी भी मेरे पास था इनपुट वाला तीस रुपए। एसजीएसटी भी था हमारे पास इनपुट वाला, कितना? तीस। इसके बाद हम बात करते हैं सर, इसके बाद बात करते हैं हमारे पास सीजीएसटी है, कौन से वाला? आउटपुट वाला। सीजीएसटी आउटपुट वाला कितना था हमारा? 75। और एसजीएसटी आउटपुट वाला क्या था? 75। मैंने पिछले एग्जांपल में बताया था सर केजरीवाल को पैंतालीस रुपए देने पड़ेंगे, लेकिन ऐसा नहीं है, ये तो आपको एक कैलकुलेशन समझाया था। अब एक्चुअल में देखो केजरीवाल को देने भी है नहीं देने, वो चेक करेंगे हम। सबसे पहले सीजीएसटी और एसजीएसटी को नॉकआउट करेंगे। रूल क्या कहता है भैया, पहले सीजीएसटी को किससे कर दो? सीजीएसटी से। पहले सीजीएसटी को किससे ले जाओ, फिर नंबर दो आप ले जाओ एसजीएसटी को किससे? एसजीएसटी। पहले सेम सेम हेड को निपटारा कर लो, उसके बाद अब आई इसके इस पे आ जाओ, किस पे आ जाओ सर? अब आ जाओ आईजीएसटी। आईजीएसटी की बात करें ना तो सबसे पहले नंबर तीन पे आईजीएसटी को पता है किससे करना, एसजीएसटी से। ये बेनिफिशियल रहेगा क्योंकि सीजीएसटी से तो पक्का है हो ही जाना है, तो पहले आईजीएसटी को किससे निपटारा कर लेना, एसजीएसटी से, दोनों माइनस प्लस कुछ भी होगा। फिर आप जाना आईजीएसटी को लेके कहां पे, और फिर आईजीएसटी को लेके जाओगे आईजीएसटी के पास, ठीक है। मेरे वाले एग्जाम्पल के अंदर इस रूल को फॉलो करें तो भैया सबसे पहले स्टेट गवर्नमेंट को रफा दफा करते हैं। एसजीएसटी हमें तीस रुपए ये इनपुट है, इनपुट का मतलब सर लेना है, और एसजीएसटी 75 का आउटपुट है, आउटपुट का मतलब सर सरकार को देना है। अगर देखा जाए तो केजरीवाल सरकार को और मुझे कितने देने हैं, 45। तो केजरीवाल को 45 देना है तो बेटर है कि मैं इसको आईजीएसटी से केजरीवाल को शांत कर सकता हूं। मैं मैं केजरीवाल को मैंने क्या करा भैया, आईजीएसटी से हम आपको नॉक ऑफ कर रहे हैं। आईजीएसटी में क्या हमारे पास ये चेक करो पैंतालीस रुपए है भी या नहीं है, तो आप देखोगे आईजीएसटी में कितना पड़ा हुआ है हमारे पास, सौ रुपए पड़ा हुआ है। तो मैंने केजरीवाल को बोला भैया आईजीएसटी हमारे पास है पैंतालीस रुपए नॉक ऑफ और आपका बने कितने, जीरो। केजरीवाल खत्म, अब कोई दिक्कत नहीं है। समझ में आ रही है बात आपको? अब इसके बाद आ जाते हैं सर सेंटर के पास चलते हैं, क्योंकि आपको पॉकेट से पेमेंट करना नहीं है। अब आ जाते हैं सेंटर के पास। सेंटर के पास बोले भैया सीजीएसटी हमारे पास ऑलरेडी है, कितने का, तीस रुपए, क्या है इनपुट। इसके बाद बात करते हैं सर सीजीएसटी हमारे पास देना भी है, कितने, सेवेंटी फाइव, तो यानी पैंतालीस रुपए में और सरकार को देना है सेंटर को। लेकिन हमारे पास टोटल कितना पड़ा हुआ था, सौ, सौ में से हम खर्च कर चुके हैं पैंतालीस, और कितने पचपन है। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा सर, पैंतालीस रुपए वो वाला खत्म कर दूँगा, यानी मोदी वाला भी काम खत्म। अब और मुझे मोदी से लेने रह गए, क्या रह गया, आईजीएसटी कितने रह गए, पंद्रह रुपए। मोदी से लेने कितने हैं, तो जब हम बैलेंस शीट बनाएँगे ना तो एसेट साइड में सिर्फ आई दस रखेंगे, कोई बात नहीं दस कर देते हैं। यहां तक समझ में आ रहा है, दस रुपए लेना है। जब हम बैलेंस शीट बनाएँगे ना तो बैलेंस शीट में सिर्फ और सिर्फ आईजीएसटी एसेट साइड में आएगा, बात खत्म। यानी आपको एग्जामिनर इतने सारे जीएसटी दे देगा बैलेंस शीट ट्रायल बैलेंस के अंदर, लेकिन जब आप बैलेंस शीट प्रिपेयर करोगे तो एक पर्टिकुलर एक ही जीएसटी आने वाला है, या तो लाइबिलिटी में आएगा या फिर एसेट्स में। तो आपका सिंपल सी बात है, एसेट साइड में कितना आईजीएसटी दिखने वाला है, सिर्फ और सिर्फ दस रुपए एसेट साइड में, दैट्स इट. अगर आपने अलग अलग लिख दिया ना कि सोचा कि भाई लाइबिलिटी वाला लाइबिलिटी में, क्रेडिट वाला लाइबिलिटी लिख दो और वो वाला एसेट्स, तो नहीं, मार्क्स नहीं मिलेंगे आपको। ठीक है, इसी तरीके से एक और एग्जाम्पल लेते हैं, एक और एग्जाम्पल लेते हैं। देखिए पहले मैं इनपुट वाली बात बता रहा हूं।
इनपुट की बात कर रहे हैं, सीजीएसटी है सर सौ रुपए, एसजीएसटी है, और हमेशा याद रखना ये सौ सौ ही होंगे, बराबर ही होंगे। आईजीएसटी पाँच सौ रुपए। अब आउटपुट की बात करते हैं सर, आउटपुट की बात करें, एसजीएसटी पचास रुपए, पचास की जगह पे हम कर देते हैं थोड़ा ज्यादा, एक सौ पचास। सीजीएसटी तो ये एक सौ पचास, आईजीएसटी चालीस रुपए। अब फटाफट हमें ये चेक करना है, ये तय करना है कि भैया नेट में हमें सरकार से लेने हैं या फिर देने हैं, ये डिसाइड करना है। सीक्वेंसिंग मैंने बता रखा है कि आप ये सीक्वेंसिंग फॉलो करें, पहले S G S T, S G S T, C G S T. In fact एक काम ये भी कर सकते हो, इससे पहले आप ये वाला काम कर सकते हो, अगर मैं बोलूँ तो फर्क नहीं पड़ता सर। ये वाला जो पार्ट है ना हमारा, इस पार्ट को आप पहले नंबर इस पे ले जा सकते हो, ठीक है। यानी आप जो एस जी एस टी है, आई जी एस टी को पहले आई जी एस टी को तीन नंबर पे रख सकते हो। यानी सिंपल सी बात है, दिमाग ध्यान से सोचना, पहले हम C G S T, C G S T knock off, S G S T, S G S T knock off और I G S T, I G S T knock off, जो भी लेना देना है बराबर करेंगे। इसके बाद अगर आई जी एस टी बचा तो सबसे पहले हम जंप मारेंगे एस जी एस टी पे, फिर भी आई जी एस टी बचा तो फिर जाएँगे किस पे हम, सी जी एस टी पे। ये चीज ध्यान रखना है, क्योंकि सी जी एस टी को सोचोगे ना कि एस जी एस टी से नॉक ऑफ करना तो नहीं हो सकता, वो मना है, गवर्नमेंट ने बोला ऐसा अलाउड नहीं है। तो अब फटाफट से आ जाते हैं इसी क्वेश्चन को करने में। सबसे पहले हम कर लेते हैं सर, एक कॉलम बना लेते हैं, इसको सॉल्व करने का ना एक कॉलम बना लेते हैं प्रॉपर, जिससे कि आपका फटाफट से हो जाएगा ये। और आपके एग्जाम में ना इस बार क्वेश्चन ये आएँगे। या एक मिनट, पहले कॉलम से अच्छा है कि मैं पहले रफली बताऊं आपको, फिर कॉलम समझ में आएगा। सर देखिए, पहले हम बात करते हैं सीजीएसटी का, ठीक है, क्या होने वाला है। पहले इनपुट पड़ा हुआ कितना है सर, सीजीएसटी हमारे पास पड़ा हुआ है सौ रुपए। इसके बाद आउटपुट लेस कर दो, आउटपुट कितने देने हैं भाई, यानी सेंटर को देखा जाए तो पचास रुपए और देने हैं, यही कहानी है, सेंटर को पचास रुपए और देने हैं। चलो पहले इसको निपटा लिया, अब हम एसजीएसटी को कर लेते हैं। एसजीएसटी में देखा जाए तो इनपुट इनपुट कितने का है? सौ। और आउटपुट कितने का है? कितने का? यानी सर स्टेट गवर्नमेंट को भी पचास रुपए देने हैं। अब आ जाते हैं हम आईजीएसटी। इनपुट कितने? पाँच सौ। आउटपुट कितने? पाँच सौ था क्या? अच्छा आउटपुट चालीस। ये कितने बने? ये पाँच सौ ना ज़्यादा लिख दिया मैंने, लगता है मुझे। ये इसको कम कर देते हैं, इसको कर देते हैं नब्बे कर देते हैं, ठीक है। कितने बचे? तो सर यहाँ पे ध्यान से देखोगे ना, कहानी क्या बन रही है, यहाँ पे समीकरण बन रहा है, ये तो सरकार से लेना है, ठीक है ना, और ये दोनों देना है। तो अब आपके पास ऑप्शन है, या तो पहले इसको एसजीएसटी से बराबर कर दो या फिर किससे बराबर कर दो। तो मैं कहूँगा पहले केजरीवाल को शांत करना चाहिए, लॉ यही कहता है, रूल, क्योंकि वो ज्यादा चिल्लाएगा फिर फायदा है नहीं उसका कुछ। तो पहले हम इसको माइनस कहाँ कर दें, ठीक है। अब ये वाला जो पेमेंट बच गया ना, ये पेड करेंगे सरकार को हम, ये क्या करेंगे हम, पेड करेंगे। ऑल्दो यहाँ पे अगर आप पहले इससे सेट ऑफ कर देते तब भी आपको ये वाला पहले क्या करना पड़ता, पेड। वो आपके ऊपर इच्छा है कि क्या करना चाहते हो, ठीक है ना। चलिए एक और सवाल देखते हैं, इनपुट बात करते हैं। इनपुट के अंदर पचास, चालीस और ये तो पचास ही होगा। आउटपुट की बात करते हैं, सौ, तीस, तीस, ठीक है। हमारे पास ये सिचुएशन है। चलिए पहले हम सीजीएसटी को निपटा लेते हैं। सीजीएसटी क्या कहता है सर? सीजीएसटी कहता है पहले हमारा इनपुट, इनपुट में कितने हैं सीजीएसटी? पचास, यानी सरकार से लेने हैं। अब आउटपुट माइनस कर दो, सरकार को देने कितने हैं? तीस ही देने हैं, यानी बीस रुपए हमारे पॉकेट में पड़े हैं। ये हम सरकार से लेंगे। लेने का मतलब ये नहीं कि सरकार से आप पैसे ले सकते हो, सरकार कहती है फिर बेचो, कस्टमर से वसूल करो और माइनस एडजस्ट कर लो। हम नहीं देंगे, आप कस्टमर से ले लो मेरे नाम का, वो दे देगा। अब एसजीएसटी, एसजीएसटी में सर आउटपुट से पहले इनपुट सर इनपुट कितने का है और आउटपुट कितने का है? अब यहाँ पे क्या बचे? बीस रुपए मुझे किससे लेने? गवर्नमेंट से लेने हैं। अब आ जाते हैं आईजीएसटी पे। सर आईजीएसटी का इनपुट पचास और आउटपुट इनपुट चालीस है, ओके चालीस, आउटपुट सौ, आउटपुट सौ है सर। यानी यहाँ पे मुझे साठ रुपए देना है, साठ रुपए देना है तो देखा जाए तो बीस हमें स्टेट से लेना है और बीस, लेकिन देना किसको है? सेंटर को देना है ना, मोदी को देना है। अगर मैं केजरीवाल से बोलूं कि भाई साहब मेरे को ना मोदी को देने हैं साठ रुपए, मैं तुम्हारे बीस रुपए जो देने थे मैं माइनस कर रहा हूं, तो क्या मानेगा वो? लगता है आपको? नहीं मानेगा वो। सीधी सी बात है, बोलेगा भाई मेरे को देने हैं तो तू उससे क्यों माइनस कर रहा है, उससे समझ तू। तो यानी जो ये वाला आउटपुट है वो किससे सेट ऑफ हो सकता है? सिर्फ इससे तो नहीं हो सकता। यानी इसका अब फाइनल आंसर मैं निकालूं, फाइनल आंसर अगर मैं निकालता हूं यहाँ पे, फाइनल आंसर निकालें तो सीजीएसटी हमें देने थे बीस रुपए, लेने थे बीस रुपए, और आईजीएसटी सेंटर को देने कितने हैं सर? अब सेंटर को मुझे चालीस देना है। हाँ
पिछले में आपने बोला था S G S T I G S T से भी सेटअप हो सकता है तो तो इधर तो हुआ नहीं।
बिल्कुल, यहाँ इसलिए नहीं हुआ, यहाँ पे जो मैं बोल रहा हूँ ना एसजीएसटी जो है कि आईजीएसटी से सेटअप हो सकता है। जब केजरीवाल बड़ा चालाक है, जब उसको लेना होगा ना तो वो बोलेगा हम सेटअप नहीं कर रहे, जब देने की बारी आएगा तो बोल देगा हाँ हम एग्री हैं, ठीक है ना। तो बड़ी सिंपल सी बात है, केजरीवाल का पैसा अगर निकल रहा हो तो वो कभी नहीं चाहेगा मेरा पैसा सेंटर के पास जाए। अब केजरीवाल को अगर दे, मान देते हैं केजरीवाल से मुझे लेना है, तो ठीक है मोदी से जाके कर लो बात, मेरे से पैसे ले रहे हो ना, मैं और मोदी एक ही हैं। यानी आप आईजीएसटी से जाओ सेटअप कर लो, जब मुझे पैसे लेने हैं ना, जैसे कि मान लेते हैं मैं कस्टमर हूं, मेरे सामने दोनों खड़े हैं सर, केजरीवाल भी और वो भी। मैंने केजरीवाल को बोला आपसे भी पैसे लेने हैं, सेंटर आपसे भी पैसे लेने हैं। केजरीवाल बोलेगा जब मुझे देने हैं क्या, आप मोदी से बात करो वो पैसे लेगा। लेकिन जब मुझे देने होंगे, अगर मैं केजरीवाल को बोलूँगा सर कि आपको मुझे पैसे देने हैं और मुझे सेंटर से लेने हैं, तो आप उनसे सेटअप कर लो, बोलेगा नहीं भाई नहीं, मेरे पैसे तो तुम ही को देने होंगे। तो आईजीएसटी सब तरफ मूव हो सकता है, लेकिन यही कंडीशन मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं। जैसे कि पिछले वाले सवाल में तो हुआ था, लेकिन इस वाले सवाल में देखोगे तो नेट टू नेट स्टेट मानेगा क्यों? आप यहां पे बोलना चाह रहे हो कि स्टेट को जो मुझे पैसे स्टेट से क्या करना है, आउटपुट क्या है, तो मुझे क्या करना है स्टेट से, लेने हैं स्टेट से मुझे पैसे, तो वो नॉक ऑफ करने के लिए देखा जाए तो सबसे पहले अगर इसको हाँ, आ, ये स्टेट को लेने, आउटपुट कितने का है, तीस का है, इनपुट पचास का स्टेट से है, और सेंट्रल गवर्नमेंट का हमारा क्या निकल रहा है, टोटल साठ रुपए देना है, यानी सेंट्रल गवर्नमेंट को हमें पेमेंट करना है। तो सेंट्रल गवर्नमेंट के पेमेंट करने जाएँगे तो हम बोलेंगे कि भैया आईजीएसटी के तुम्हारे कितने निकल रहे हैं, बीस रुपए, तो मुझे तो चालीस, चालीस रुपए अब हमें देने हैं। किसको देने हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट को। सेंट्रल गवर्नमेंट को हमें चालीस देने हैं। मैं बोलूँगा केजरीवाल तुम्हारे पॉकेट से निकाल के सेंटर को दे दूं क्या? यही कहानी होगी ना। अगर मैं इस एसजीएसटी को इस देने किसको है, अब मैं केजरीवाल से बोलूं मैं तुम्हारे पॉकेट से पैसे निकाल लूं, क्योंकि मुझे तो लेने थे तुमसे, तुम्हारे पॉकेट से पैसे निकाल के मैं क्या करूं, उसको दे दूं क्या? तो केजरीवाल नहीं मानेगा, बोलेगा नहीं भाई नहीं, मेरे पैसे मोदी के पास क्यों जाएँगे। यानी एक और सिंपल सी बात समझो, आईजीएसटी है ना, ये एसजीएसटी से तभी सेट ऑफ हो सकता है जब आपके मतलब आपका ना आउटपुट बन रहा हो, आपका क्या बन रहा हो, आउटपुट। अगर आपका इनपुट बन रहा होगा ना तो नहीं होगा वो। अभी कुछ क्वेश्चंस और देख लेंगे, पहले ये वाला समझ में आए। यहाँ पे देखा जाए तो चालीस रुपए नेट टू नेट मुझे क्या करना पड़ेगा, मोदी को देना पड़ेगा। और ये वाला है S G S T as it is twenty rupees मेरे पास क्या पड़ा रह जाएगा, क्रेडिट पड़ा रह जाएगा। क्रेडिट में उसमें कोई भी चेंजेस नहीं होने वाला है। और भी देखो एग्जाम्पल, अब किताब के एग्जाम्पल ले लेते हैं सीधा, ठीक है। बुक दिखाना एक बार, देखते हैं कितना समझ में आ रहा है। बुक का एग्जाम्पल ले लेते हैं। अभी तो सिर्फ हम ट्रायल बैलेंस को सेट ऑफ करना सीख रहे हैं, देखते हैं। इसके अंदर ना एडजस्टमेंट में भी है, तो हालाँकि जीएसटी टॉपिक इसमें नहीं डाला, जो मैंने टेन ईयर भी बनाया उसके अंदर तो डाल दिया मैंने पूरा जीएसटी। आएगा। आपको मिलेगा ये एग्जाम्पल नंबर उन्नीस। आपकी किताब में एग्जाम्पल नंबर उन्नीस, पेज नंबर 11.47 मेरे पास अभी मेरे हाथ में प्रोग्राम ऑनर्स है, प्रोग्राम है, ऑनर्स में भी मिल जाएगा। मैं सवाल सामने लिख देता हूं। क्या कहता है सर? आउटपुट, आउटपुट ऑनर्स में भी होगा, ऐसा नहीं है कि नहीं होगा। आउटपुट आईजीएसटी तीस हजार, आउटपुट सीजीएसटी कितने? सत्तर हजार, आउटपुट एसजीएसटी, एसजीएसटी ये तो दे रखा है सवाल में, कितने? ऊपर कहता है एंटरप्राइज सम इनपुट क्रेडिट पड़ा हुआ है सीजीएसटी में, इनपुट सीजीएसटी में पड़ा हुआ है सर कितने? एक लाख पंद्रह हजार रुपए। ठीक है, कहता है बताओ आप सरकार को कितना पैसा देना और कितना लेना, सीधी सी बात है। हमारे पास इनपुट में सिर्फ नाम पे सीजीएसटी में पड़ा हुआ है और ये सरकार को इतना देना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इनपुट और आउटपुट सेम सेम हेड को करेंगे। तो पहले तो बारी आ जाती है किसका, सेम हेड की बात करें तो सीजीएसटी का नंबर आ जाएगा। सर अगर मैं यहाँ पे सॉल्व करूँ तो सीजीएसटी, सर सीजीएसटी में इनपुट कितना पड़ा है? एक लाख पंद्रह हजार, और इसी के अंदर आउटपुट कितना है? सत्तर हजार। मतलब हमारे यहाँ पे पैसे बच रहे हैं, कितने बच रहे हैं सर? पैंतालीस हजार रुपये है मेरे पास। अब सीजीएसटी के अंदर देखा जाए तो एसजीएसटी को पैसे देने हैं, कितने पैसे देने हैं एसजीएसटी को? पच्चीस हजार देना। क्या माइनस हो जाएगा इससे? सीजीएसटी एसजीएसटी से माइनस हो सकता है? नहीं हो सकता। सीजीएसटी आईजीएसटी सबसे हो सकता है ना, कहाँ गया?
देखो जो सीजीएसटी है या तो आईजीएसटी से होगा या तो सीजीएसटी एसजीएसटी तो हो ही नहीं सकता। तो यहाँ पे देखा जाए, लेकिन क्या सीजीएसटी और आईजीएसटी आपस में नॉकआउट हो सकते हैं? तो ये आईजीएसटी का 25 कितने बचे? अभी भी स्टिल बीस हजार रुपए हमारे पास क्या है? आईजीएसटी का कितना है? यहाँ पे तो बीस, अच्छा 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 तीस है, है ना? कितने बचे? पहले आप एक बार सवाल भी देख लीजिए। ये पंद्रह हजार रुपए हमारे पास बचे हुए हैं। अब हमारे पास क्या है? एसजीएसटी बच गया, तो ये तो किसी से सेटअप होगा नहीं, तो ये तो हमें पच्चीस हजार सरकार को एक ये देना है और ये पंद्रह हजार रुपये हमें सरकार से लेना है। तो अल्टीमेटली जब हम बैलेंस शीट बनाएँगे तो बैलेंस शीट के एक तो लाइबिलिटी साइड भी दिखेगा और एसेट साइड भी दिखेगा। ये तो दिख जाएगा बैलेंस शीट के कहाँ पे, और ये वाला दिख जाएगा। तो वही आप इस कॉलम में देखेंगे। तो इन्होंने क्या कहा, एसजीएसटी में हमारा नेट पेबल कितना करना है, पच्चीस हजार रुपए। देखो यहाँ पे लिख रखा है नेट पेबल कितना करना है एसजीएसटी में, पच्चीस हजार। सवाल में क्या रखा है, रिमेनिंग बैलेंस आईटीसी। आईटीसी का मतलब होता है इनपुट टैक्स क्रेडिट, यानी रिमेनिंग बैलेंस जो पंद्रह सौ रुपए हमारे पास अवेलेबल है, हम इसको कभी ना कभी यूज कर सकते हैं। समझ में आई बात आपको? ठीक है ना। तो ये आईटीसी भी बोलते हैं, एक नया वर्ड है इसके अंदर, इनपुट टैक्स क्रेडिट होता है। और भी देख लें, कोई ऐसा छोटे-छोटे सवाल देने चाहिए थे दस बारह। चलो कोई नहीं, ये सवाल तो आपको समझ में आया मोटा मोटा कैसे कैसे करना है। अगली क्लास के अंदर ना, अगली क्लास मतलब जब मैं नया क्वेश्चन, अभी तो एडजस्टमेंट करेंगे और जीएसटी के ऊपर छोटे छोटे कुछ दस बारह क्वेश्चन मैं डाल दूँगा, जिसके आंसर भी मैं नीचे लिख दूँगा, आपको पीडीएफ फॉर्मेट दे दूँगा और उसके अंदर आप बस क्या करोगे, अपना सेट ऑफ इनपुट करके और चेक कर सकते हो। ठीक है ना। तो चलिए हम आगे हम एडजस्टमेंट पे चलते हैं। जितने बच्चे लाइव में किसी को कोई डाउट है यहाँ तक, जो बच्चे नए जुड़े हैं मैं कहूँगा अगेन कि वो पिछली क्लासेस भी देख लें पहले।